Hello friends, my business Guru channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं My Business Guru और मैं हूं आपका mysme.consultant। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे किस प्रकार से आप अगरबत्ती उद्योग को चलाकर अच्छा खासा एक उद्योग स्थापित कर सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा भी कमा सकते हैं। तो दोस्तों, इस बिज़नेस को हम तीन भागों में विभाजित करके समझते हैं। पहला भाग उन लोगों के लिए जो इस बिज़नेस को पहली बार स्टार्ट कर रहे हैं और उन्हें देखना है कि मार्केट में किस तरीके से वो अपने माल को बेच सकते हैं। उसमें आप कोरी अगरबत्ती, जो कि बड़े आसानी से 50 से 60 रुपये किलो के मध्य में उपलब्ध है, ये निर्भर करता है कि किस प्रकार की क्वालिटी है, उसके अनुसार उसकी रेट निर्धारित की जाती है। उसमें आप अपने हिसाब से इत्र मिलाकर सुगंधित करते हैं और सुगंधित करने के बाद, पैक करने के बाद मार्केट में बेच देते हैं। दूसरा तरीका है कि आप कोरी अगरबत्ती, जो कि प्रीमिक्स और बाम्बू लकड़ी से बनाई जाती है, उसको आप बनाते हैं और अन्य जो इत्र मिलाने वाले लोग हैं उनके लिए आप उसे सप्लाई कर देते हैं। और जो तीसरा तरीका है उसमें आप ये दोनों काम कर रहे हैं। वहाँ पर आप कोरी अगरबत्ती भी बनाते हैं और उसको विभिन्न प्रकार के इत्रों से मिलाने के बाद पैक करते हैं और पैक करने के बाद मार्केट में बेच देते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम समझेंगे किस प्रकार से कार्य किया जाता है, इसमें किस किस प्रकार का रॉ मटेरियल मिलाया जाता है, मशीनरी कितने की आती है और किस तरीके से इसको बनाकर मार्केट में पैक करके बेचा जाता है। तो आइए दोस्तों, चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, ये मशीन लगभग 60 से पैंसठ हज़ार रुपये की मार्केट में उपलब्ध है। इसमें आप प्रीमिक्स और पानी मिलाकर डाल देते हैं, जो प्रीमिक्स 20 से 22 रुपये किलो की लागत में आता है। उसके बाद ये मशीन अपना काम शुरू कर देती है। दोस्तों, जैसे ही अगरबत्ती आपके सामने तैयार हो जाती है, जो आपकी ऑटोमेटिक मशीन थी, उसे तैयार होने के बाद इनको परफ्यूम मिलाया जाता है। इस परफ्यूम को आप चाहें तो मैनुअल प्रोसेस से भी मिला सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ी और गुणवत्ता उनकी बढ़ जाती है। इसको मिलाने के लिए आप देख रहे हैं आपके सामने एक ऑटोमेटिक मशीन है। इस मशीन में इनको आप डाल देते हैं। डालने के बाद नीचे जो दूसरी बकेट आप इसके साथ में देख रहे हैं, उस बकेट के अंदर परफ्यूम लिक्विड क्वांटिटी में है। इसके अंदर वाइट ऑयल होता है या डीपी, इन दोनों में इत्र मिलाया जाता है। मिलाने के बाद इनको टोकरी में पैक करके 2 से 3 बार इनको डिप कराया जाता है और इस प्रकार से घुमाने के बाद जो एक्स्ट्रा लिक्विड होता है वो बाहर निकल जाता है। और जैसे ही 2 या 3 बार जब इनको डिप कर लेते हैं तो इनको बाहर निकाल के ट्रे में डाला जाता है और कुछ देर छाँव में सूखने के लिए रख दिया जाता है। और जैसे ही छाँव में सूख जाते हैं, 2 से 3 घंटे के बाद इनको ऑटोमेटिक मशीन के द्वारा पैक करके मार्केट में बेचने के लिए भेज दिया जाता है। जिस प्रकार आप देख सकते हैं कि ऑटोमेटिक मशीन है जिसमें आपने फीडिंग कर दी है कि 10 अगरबत्ती एक पैकेट में आपको चाहिए, तो आप इसमें पूरी ट्रे को भर के छोड़ देते हैं और ये 10-10 की पैकेट बना के आपके सामने निकालता हो जाता है। उसके बाद आप इसको अपनी ब्रांडिंग कर सकते हैं। ब्रांडिंग करने के बाद मार्केट में इसको बड़ी आसानी से बेच सकते हैं और बेचने के बाद लाखों का मुनाफा कमा सकते हैं।